नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। आज है राष्ट्रीय इंजीनियर्स दिवस, CM Nitish ने दी बधाई। Bihar Board D.El.Ed परीक्षा के नतीजे घोषित। मुख्यमंत्री उद्यमी योजना के लिए आवेदन आज से। तुले मिशन आदित्य एल एक को लेकर इसरो ने दी ये ताजा जानकारी। एशिया कप से पाकिस्तान के बाहर होने पर शोएब अख्तर का बयान। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। मुख्यमंत्री उद्यमी योजना के लिए आवेदन आज से। अगर आप भी बिहार से हैं और उद्यमी बनने की चाह रखते हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि आज से यानी कि 15 सितंबर से मुख्यमंत्री उद्यमी योजना के लिए आवेदन करने की शुरुआत हो गई है, जो कि 30 सितंबर 2023 तक जारी रहेगी। ऐसे में इच्छुक उम्मीदवार उद्योग विभाग की वेबसाइट पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि इसके लिए आवेदन करने वाले उम्मीदवारों की न्यूनतम आयु 18 वर्ष तो वहीं अधिकतम आयु 50 वर्ष होनी चाहिए। इसके अलावा अगर न्यूनतम योग्यता की बात करें तो उम्मीदवार को इंटरमीडिएट या समकक्ष होना अनिवार्य है। इसके अलावा आवेदक जिस जिले में अपना इकाई लागत लगाना चाहते हैं वहां का स्थायी निवास प्रमाण पत्र देना अनिवार्य है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस योजना के तहत सरकार की ओर से 10 लाख रुपए तक के ऋण दिए जाते हैं, जिनमें से 5 लाख रुपए अनुदान के रूप में होते हैं। इस ऋण को आवेदक को 7 वर्षों में चुकाना होता है। आज है राष्ट्रीय इंजीनियर्स दिवस, CM Nitish ने दी बधाई। आज के दिन को पूरे देश भर में राष्ट्रीय इंजीनियर दिवस के रूप में मनाया जाता है। मालूम हो कि आज ही के दिन भारतीय इंजीनियर व स्टेट्समैन मोक्षगुंडम विश्वेश्वरैया का जन्म हुआ था। ऐसे में इनके इंजीनियरिंग के क्षेत्र में अमूल्य योगदान को देखते हुए उनके जन्म दिवस को राष्ट्रीय इंजीनियर दिवस के रूप में मनाया जाता है। इन्हें इनकी उपलब्धि के लिए वर्ष 1955 में उन्हें भारत रत्न से सम्मानित किया गया। इसके अलावा उन्हें किंग जॉर्ज पंचम की ओर से ब्रिटिश नाइटहुड से भी सम्मानित किया गया था, जिसके कारण उन्हें सर की उपाधि दी गई। वहीं गूगल ने उनके योगदान का जश्न मनाने के लिए वर्ष 2018 में जन्मदिन पर एक डूडल लॉन्च कर सम्मानित किया था। मालूम हो कि पहली बार देश में इंजीनियर दिवस वर्ष उन्नीस सौ अड़सठ में मनाया गया था। बता दें कि आज के दिन इंजीनियर दिवस भारत के अलावा श्रीलंका और तंजानिया में भी मनाया जाता है। राष्ट्रीय इंजीनियर दिवस का मुख्य उद्देश्य देश समाज की आर्थिक प्रगति और विकास में इंजीनियर्स के योगदान का गुणगान करना है। आज इंजीनियर्स दिवस के मौके पर CM Nitish के द्वारा ट्वीट कर कहा गया है कि अभियंता दिवस के अवसर पर सभी अभियंताओं को हार्दिक बधाई एवं शुभकामनाएं। भारत रत्न मोक्षगुंडम विश्वेश्वरैया जी की जयंती पर उन्हें सादर नमन। राज्य में आधारभूत संरचनाओं के निर्माण एवं उन्नत तकनीकी क्षमता के विकास में अभियंताओं की महत्वपूर्ण भूमिका रही है। Rajendranagar और Shastrinagar में बनेंगे hockey के world class turf ground. चकदे बिहार के तहत बहुत जल्द ही बिहार की राजधानी पटना में hockey के दो world class synthetic ground का निर्माण पूरा होने वाला है। बता दें कि मिली जानकारी के अनुसार यह निर्माण कार्य साल के अंत तक बनकर तैयार हो जाएगा। मालूम हो कि पहले चरण में Rajendranagar physical college campus ground को 25 करोड़ की लागत से hockey ग्राउंड के तौर पर डेवलप किया जाएगा। इसके बाद एकलव्य स्पोर्ट्स स्कूल Shastrinagar में भी काम शुरू किया जाएगा। बता दें कि इसका मुख्य उद्देश्य बिहार में hockey खिलाड़ियों का राष्ट्रीय स्तर पर बेहतर प्रदर्शन और राष्ट्रीय टीम में बिहार के खिलाड़ियों का प्रतिनिधित्व को बढ़ाना है। इस बारे में बिहार राज्य खेल प्राधिकरण के डीजी रविंद्रन शंकरन के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि Rajendranagar और Shastrinagar में hockey के दो world class synthetic ground के निर्माण को लेकर फाइनल डीपीआर तैयार हो चुके हैं। अब बहुत जल्द ही निर्माण कार्य की शुरुआत की जाएगी ताकि इस साल के अंत तक इसको तैयार कर लिया जाए। उन्होंने कहा कि सब कुछ अंतर्राष्ट्रीय मानक के अनुसार होगा। बिहार सरकार ने सोलहवें वित्त आयोग के गठन की तैयारी की तेज। सोलहवें वित्त आयोग को लेकर केंद्र सरकार के द्वारा सभी राज्यों से टर्म ऑफ रेफरेंस के लिए राय मांगी गई है। ऐसे में केंद्र सरकार के द्वारा मांगी गई राय का जवाब मिल सके, इसके लिए बिहार सरकार के द्वारा बहुत जल्दी विशेषज्ञों से विचार विमर्श किया जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि संविधान के अनुच्छेद 280 के तहत हर पांचवें वर्ष वित्त आयोग का गठन किया जाता है। इसका काम केंद्र और राज्यों के बीच केंद्रीय करों के बंटवारे का फॉर्मूला तैयार करने के साथ साथ राज्य के कोष को बढ़ाने के लिए आवश्यक उपायों के बारे में सलाह देने का होता है। ऐसे में सोलहवें वित्त आयोग की अनुशंसा के आधार पर 2025-30 के अवधि हेतु केंद्रीय करों में राज्यों की हिस्सेदारी और दूसरी वित्तीय सुविधाएं तय होंगी। मालूम हो कि संसाधन वितरण हेतु सोलहवें वित्त आयोग के फॉर्मूले में वर्तमान जनसंख्या को आधार बनाया जाना चाहिए। Bihar Board D.El.Ed परीक्षा के नतीजे घोषित। अगर आप भी उन अभ्यर्थियों में से हैं जिन्होंने Bihar Board D.El.Ed 2023 परीक्षा में भाग लिया है तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा Bihar Board D.El.Ed परीक्षा के विभिन्न सेमेस्टरों सत्रों के नतीजे घोषित कर दिए गए हैं। ऐसे में इस परीक्षा में भाग लेने वाले उम्मीदवार अपना रिजल्ट आधिकारिक website secondary dot Bihar board online dot com पर जाकर चेक कर सकते हैं। मालूम हो कि Bihar Board के द्वारा D.El.Ed सत्र 2022-23, Bihar Board result 2021-23 के नतीजे घोषित किए गए हैं। जो छात्र D.El.Ed परीक्षा सत्र 2022-24 प्रथम वर्ष और सत्र 2021-23 द्वितीय वर्ष की परीक्षा 2023 में भाग लिए हों, वो अपने नतीजे चेक कर सकते हैं। अगरतला तेजस राजधानी एक्सप्रेस बिहार के इन स्टेशनों पर रुकेगी। रेलवे बोर्ड के द्वारा नोटिफिकेशन जारी कर यह जानकारी दे दी गई है कि मालदा, भागलपुर, जमालपुर, किऊल के रास्ते अगरतला से आनंद विहार टर्मिनल तक प्रस्तावित तेजस राजधानी एक्सप्रेस के साप्ताहिक परिचालन को लेकर हरी झंडी दिखा दी गई है। ऐसे में अब इस ट्रेन के परिचालन की शुरुआत दिसंबर माह से शुरू होने की उम्मीद है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि रेलवे बोर्ड की ओर से इस ट्रेन को लेकर जो पत्र जारी किया गया है, इसके अनुसार यह ट्रेन बिहार के जिन स्टेशनों पर रुकेगी उनमें मालदा, भागलपुर, जमालपुर और पटना शामिल है। इस बारे में मालदा रेल मंडल के डीआरएम विकास चौबे के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि अब तक तेजस राजधानी एक्सप्रेस के परिचालन की तिथि निर्धारित नहीं की गई है।
गांधी मैदान से पटना जंक्शन तक एक दशमलव पाँच चार किलोमीटर का बनेगा अंडरग्राउंड टनल। बहुत जल्द गांधी मैदान से पटना जंक्शन तक के लिए मेट्रो स्टेशन के निर्माण से जुड़े कार्य की शुरुआत होने वाली है। पीएमआरसी के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार नवंबर महीने से अंडरग्राउंड टनल की खुदाई शुरू हो जाएगी, जिसकी लंबाई एक दशमलव पाँच चार किलोमीटर होगी। बता दें कि फिलहाल गांधी मैदान और पटना जंक्शन के पास साफ्ट का निर्माण हो रहा है। मालूम हो कि पटना स्टेशन से निकलने वाली दोनों टीबीएम से ही मोइनुल हक स्टेडियम और Rajendranagar स्टेशन होते हुए मलाही पकड़ी तक खुदाई होगी, जो मलाही पकड़ी स्टेशन के पहले एलिवेटेड स्ट्रक्चर से जुड़ जाएगा। इन दोनों टीबीएम को मोइनुल हक स्टेडियम के दूसरे छोर पर बन रहे साफ्ट में उतारा जाएगा। बता दें कि भूमिगत टनल की खुदाई के दौरान अलाइनमेंट में आने वाले मकानों को कोई क्षति न पहुंचे, इसलिए इसकी रियल टाइम मॉनिटरिंग भी की जा रही है। सड़सठवीं BPSC Mains result जारी, इस दिन होगा इंटरव्यू। अगर आप भी उन अभ्यर्थियों में से हैं जिन्होंने बिहार लोक सेवा आयोग की ओर से ली गई सड़सठवीं BPSC मेंस परीक्षा में भाग लिया था, तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि आज यानी कि शुक्रवार को आयोग की ओर से इसका रिजल्ट जारी कर दिया गया है। बता दें कि इस परीक्षा में कुल दो हज़ार एक सौ चार अभ्यर्थी सफल रहे। ऐसे में अब इस परीक्षा में भाग लेने वाले उम्मीदवार BPSC की आधिकारिक website H T T P S colon slash slash W W W dot B P S C dot B I H dot N I C dot in slash पर जाकर अपना रिजल्ट देख सकते हैं। यहां से आप रिजल्ट की पीडीएफ लिस्ट भी डाउनलोड कर सकते हैं। मालूम हो कि जिन अभ्यर्थियों ने BPSC सड़सठवीं मेंस परीक्षा में सफलता प्राप्त कर ली है, अब उन्हें इंटरव्यू से होकर गुजरना होगा, जो कि अक्टूबर नवंबर में शुरू होगी। इसको लेकर BPSC के अध्यक्ष अतुल प्रसाद के द्वारा एक्स पर ट्वीट कर जानकारी दी गई है। बिहार नाव हादसा में तीन लोगों के शव बरामद। बीते दिन को बिहार के मुजफ्फरपुर में गायघाट प्रखंड के बेनीबाद ओपी क्षेत्र में बागमती नदी में नाव पलट गई थी, जिससे कि उस नाव पर सवार 35 व्यक्ति डूब गए थे, जिसमें से 20 लोगों की जान तो बचा ली गई थी, लेकिन 13 लोग लापता थे। ऐसे में से मिली ताजा जानकारी के अनुसार न्यूज लिखे जाने तक 13 लापता लोगों में से 3 लोगों के शव को बरामद किया गया है। इस बात की पुष्टि खुद पुलिस के द्वारा की गई है। बता दें कि जिन 3 लोगों के शव को बरामद किए गए हैं, उनमें 4 वर्षीय अजमत, 20 वर्षीय पिंटू सहनी और 40 वर्षीय शमसूल का शव शामिल है। हालांकि समाचार एजेंसी एएनआई के द्वारा गायघाट के अनुमंडल पदाधिकारी राघवेंद्र नागवाल के हवाले से सूचना दिया गया है कि लापता लोगों की तलाश करने के क्रम में 12 शवों को पानी से बाहर निकाला गया है, जिनमें कामिनी कुमारी, सुस्मिता कुमारी, बेबी कुमारी, साजिदा बानो, गनीता देवी, अजमत, रितेश कुमार, शिवजी चौपाल, शमसूल, वसीम, मिंटू और पिंटू के नाम शामिल हैं। सूर्य मिशन आदित्य एल एक को लेकर इसरो ने दी ताजा जानकारी। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी कि इसरो की ओर से एक्सपर्ट जो कि पूर्व में ट्विटर हुआ करता था, उस पर ट्वीट कर यह जानकारी दी गई है कि सूर्य का अध्ययन करने के लिए भारत के पहले अंतरिक्ष आधारित मिशन आदित्य एल एक ने आज शुक्रवार को तड़के चौथी बार सफलतापूर्वक पृथ्वी की एक कक्षा से अन्य कक्षा में प्रवेश कर लिया है। उन्होंने ट्वीट कर लिखा है कि चौथा पृथ्वी बाध्य युद्धाभ्यास सफलतापूर्वक निष्पादित किया गया। Mauritius, Bengaluru, S D S C, S H A R और पोर्ट ब्लेयर में इसरो के ग्राउंड स्टेशनों ने इन ऑपरेशन के दौरान उपग्रह को ट्रैक किया, जबकि वर्तमान में आदित्य एल एक के लिए फिजी द्वीप समूह में एक परिवहनीय टर्मिनल पोस्ट बर्न ऑपरेशन का समर्थन करेगा। प्राप्त की गई नई कक्षा दो सौ छप्पन किलोमीटर गुना एक लाख इक्कीस हजार नौ सौ तिहत्तर किलोमीटर है। अगला युद्धाभ्यास ट्रांसलैग्रेजियन पॉइंट एक इंसर्शन पृथ्वी से एक विदाई उन्नीस सितंबर 2023 को लगभग दो बजे निर्धारित है। शिक्षक अभ्यर्थी के डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन का आज अंतिम दिन। बिहार लोक सेवा आयोग के द्वारा आयोजित BPSC शिक्षक भर्ती परीक्षा में भाग लेने वाले कक्षा नौवीं से दसवीं, माध्यमिक एवं ग्यारहवीं से बारहवीं उच्च माध्यमिक के अभ्यर्थी जिन्होंने अब तक अपना डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नहीं करवाया है, उनके पास आज अंतिम दिन है। बता दें कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए आज अंतिम दिन है। इस संबंध में BPSC की ओर से नोटिस भी जारी की जा चुकी है। मालूम हो कि दस्तावेजों के सत्यापन की तिथि चार सितंबर से चौदह सितंबर तक निर्धारित की गई थी, लेकिन इस निर्धारित तारीख तक कई उम्मीदवार ऐसे थे जो किन्हीं कारण से दस्तावेज का सत्यापन नहीं करवा पाए थे। वैसे अभ्यर्थी अपने ऑनलाइन आवेदन में पूर्व में भरे गए स्थायी पता के अनुसार संबंधित जिला द्वारा निर्धारित तिथि 15 सितंबर 2023 तक स्वयं उपस्थित होकर मूल प्रमाण पत्र से सत्यापन कराना सुनिश्चित करेंगे। बिहार के मुख्य सचिव आमिर सुबहानी की बिगड़ी तबीयत देखने पहुंचे CM Nitish. बिहार के मुख्य सचिव आमिर सुबहानी की तबीयत बिगड़ने से उन्हें पारस अस्पताल में भर्ती कराया गया है, जहां उनसे मिलने आज बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पहुंचे। इस दौरान CM Nitish कुमार ने बिहार के मुख्य सचिव आमिर सुबहानी का हालचाल जाना। उन्होंने आमिर सुबहानी से बातचीत की और उनसे स्वास्थ्य के संबंध में जानकारी ली। बता दें कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पारस अस्पताल के चिकित्सकों से भी आमिर सुबहानी के इलाज के संबंध में जानकारी ली। मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार आमिर सुबहानी को डेंगू होने की आशंका जताई जा रही है। हालांकि इसको लेकर अब तक आधिकारिक तौर पर कुछ नहीं कहा गया है। अमित शाह आज शाम ही पहुंचेंगे बागडोगरा। 2024 में होने वाले लोकसभा चुनाव को लेकर बीजेपी के नेता और कार्यकर्ताओं को संबोधित करने के लिए भारतीय जनता पार्टी के चाणक्य और गृहमंत्री अमित शाह अपने मधुबनी के झंझारपुर में रैली को लेकर आज ही शाम को बागडोगरा पहुंचने वाले हैं, जहां वे रात्रि विश्राम एसएसबी के गेस्ट हाउस में करेंगे। ऐसे में उनके आगमन को लेकर सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। वहीं रैली में भीड़ को जुटाया जा सके, इसके लिए पार्टी की ओर से जी तोड़ तैयारी की गई है। मालूम हो कि अमित शाह का यह एक साल में बिहार का छठा दौरा है। इस दौरान गृह मंत्री अररिया भी जाने वाले हैं। बता दें कि सीमांचल में यह उनका दूसरा दौरा होगा। इसके पहले वह बिहार की राजधानी पटना, नवादा, लखीसराय, वाल्मीकि नगर, छपरा और पूर्णिया में जनसभा को संबोधित कर चुके हैं।
एशिया कप से पाकिस्तान के बाहर होने पर शोएब अख्तर का बयान। बीते दिन एशिया कप 2023 के नॉकआउट मुकाबले में पाकिस्तान की टीम को श्रीलंका की टीम से हार का सामना करना पड़ा। बता दें कि इसी हार के साथ अब पाकिस्तान एशिया कप 2023 से बाहर हो चुकी है और अब एशिया कप 2023 फाइनल में भारत की भिड़ंत श्रीलंका से होने वाली है। वहीं पाकिस्तान को श्रीलंका से मिली हार पर पाकिस्तान के पूर्व तेज गेंदबाज शोएब अख्तर के द्वारा इस पर अपनी प्रतिक्रिया दी गई है। उन्होंने अपने यूट्यूब चैनल पर बात करते हुए कहा कि आपने मैच देखा है, पाकिस्तान टूर्नामेंट से बाहर हो गया है। जो मैच पाकिस्तान के पक्ष में बना था वह सब जमान खान ने किया था। वह परसों उतरा और इस लड़के ने पाकिस्तान सुपर लीग में शानदार गेंदबाजी की। पाकिस्तान के पास मैच जीतने की जो भी संभावनाएं थी वे सब उनकी वजह से थी। शाहीन अफरीदी को भी कुछ विकेट मिले, लेकिन इसका श्रेय जमान को जाता है। उन्होंने वास्तव में अच्छी गेंदबाजी की। श्रीलंका ने अच्छा खेला और वह फाइनल के हकदार थे। दुनिया को अब भारत पाकिस्तान फाइनल मैच नहीं देखने को मिलेगा। जानिए आज बिहार में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। बिहार में आज यानी शुक्रवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए। इसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव दो चार रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ सात दशमलव नौ आठ रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव सात शून्य रुपए प्रति लीटर है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल कीमत एक सौ आठ दशमलव सात एक रुपए और डीजल कीमत पंचानवे दशमलव तीन नौ रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल कीमत एक सौ आठ दशमलव पाँच छह रुपए और डीजल कीमत पंचानवे दशमलव दो पाँच रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव छह एक रुपए और डीजल कीमत पंचानवे दशमलव तीन एक रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि बिहार में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव तीन पाँच रुपए प्रति लीटर और डीजल पंचानवे दशमलव नौ नौ रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है कमलेश शर्मा, नुन्नू गोलू कुमार, मोहम्मद फहीम, गोनर शर्मा, उमेश ऋषिदेव, रंजीत मिश्रा, सदुल्ला पलवी, अनिल राम, बाबूलाल मरांडी, मोहम्मद शकीर हुसैन, मजीद आलम, जितेंद्र ठाकुर, प्रेम रंजन, रंगीला भान प्रकाश, रागिनी कुमारी, कुश कुमार यादव। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, राष्ट्रीय इंजीनियर्स दिवस पर आप क्या कहना चाहेंगे? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार की तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना न भूलें। धन्यवाद।